हेलो एब्रीवाण, वेलकम तो माँ चैनल, आज की इस वीडियो में मैं आपको कॉलर नेक ब्लाउस की कटिंग और स्टिचिंग बताऊंगी, तो इसके लिए मैंने एक मीटर ब्रोकेट का कपडा लिया है और एक मीटर अस्तर का कपडा लिया है, और मेरी चैनल और वीडियो स सब भी अपडेट्स के लिए आप मुझे फेस्बुक और इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं लिंक डिस्किप्शन बॉक्स में है तो सबसे पहले मैं बैक पाट की कटिंग करूंगी तो इसके लिए मैंने कपडा लिया है और इसको सिंपल एक फोल्ड में रखा हुआ है य उसमें आधा इंच का मार्जन ले रही हूँ जो नीचे से दबेगा उसके लिए तो 14.5 इंच पे मैंने निशान लगाया और इस लाइन को स्ट्रेट कर दिया अब यहां यह जो फोल्डेड वाली साइड है यहां से अंदर को हमें आधा इंच पे निशान ले लेना है और य यहां से अंदर को हमें शोल्डर के लिए निशान लगाना है यानि कि तीरा के लिए तो जितना भी नॉर्मल आप शोल्डर रखते हैं उतना ही रखिए इसमें कोई भी कम ज्यादा करने की जरुवत नहीं है तो मेरे मेजरमेंट में साड़े छे इंच के शोल्डर है तो मेरे मेरे मेंचे में बर्स्ट तो चार से तु tech फैनि तो मेंने हम यह प्रष ञाए आप इस पॉइंच को आमहूल वाले पॉइंच पे स्ट्रेट लिए जाइन कर देना है अब यहां नीचे पे हमें कमर के लिए निशान लगाना है तो जितनी भी आपके कमर है आप उसको 4 स divide करें और उसमें 1 inch extra add करें darts के लिए तो मेरी कमर 28 inch है तो उसको 4 से divide किया तो आया 7 inch और 1 inch extra ले रही हूं मैं darts के लिए तो वो आया 8 inch तो 8 inch पे मैंने निशान लगाया अब इन दोनों points को straight line से join कर देना है अब यहां यह कमर वाले हिस्से में यह मार्जन लिया हमने आधा इंच इससे अंदर को हमें 3.75 इंच पे एक निशान लगाना है और इस निशान के सेंटर वाले के टॉप में स्ट्रेट लाइन से जॉइन कर दीना है अब यहां से अंदर को हमें नेक विट्थ के लिए निशान लगाना है तो नेक विट्थ में यहां पर 1,5 इंच के रख रही हूं और बैक नेक की जो डीपनेस है वो मैं आधा इंच के लिए रहे हूं यहां से नीचे को साड़े छे इंच पे एक और निशान लगा लेना है अब इन दोनों पॉइंट्स को आप चाहो तो इस तरह से थोड़ा सा घुमाओ दे देवे भी जॉइन कर सकते हो या फिर इस तरह से यहां पर हार्ट का शे भी हम बना सकते हैं अब यहां पर हमें बैक का आम हो सब्कड़ में आप चाहो तो पॉइंट डूफाइव इंच का मार्जन हो और निशा में अनले का आप यहां पर जो उसकोम हमारा पर डार्ट का निशान इस को हमें वीसक किया इंच तरह भी ट्रेस का लेनाँ आप अब मैं फ्रन पार के त्रूंगी की कटिंग के लिए मैंने कपड़ा लिया और इसको भी सिंगल एक फोल्ड में करके रखा है अब हमें सबसे पहले उपर पे आधा इंच का मार्जन ले लेना है और इसको भी स्ट्रेट कर देना है अब यहां से नीचे को हम ब्लाउस की लेंद के लिए निशान लगाएंगे तो पार्ट की जो लेंद होती है वो बैक से एक ज्यादा हम लेते हैं जैसे मैंने 14 इंच की लेंद बैक पार्ट की तो उसमें से एक इंच एक्स्रा यानिकी 15 इंच की मैं यहां पर ले रही हूं और आधा इंच का मार्जन जो होगा वो दबाने में आ जाएगा अब इस लाइन कि जितनी अपकी कमर है आप उसको चार से डिवाइट करें और निशान लगा लें मेरे हाथाईज है तो चार से डिवाइट करने के बाद अब आहाए सात इंच तो इंच पर मैं निशान लगा Um जो कमर वाला हिस्सा है यहां पर जैसे मैं 32 साइस का blouse बना रही है तो उसके लिए जो princess cut का नीचे cut आता है वह 1.5 इंच का कट हमारा यहां पर आएगा तो उसके लिए पहले यानि कि 1.5 इंच में एक्स्ट्रा बढ़ा ले रही हूं और जब हम ये 1.5 इंच का कट को सिलेंगे तो दोनों तरफ से आधा-धा इंच का मार्जन सिलाई में भी जाएगा तो यानि कि टोटल एक इंच तो एक इंच का कपड़ा हमें और बढ़ाना है इसका मतलब कि कमर वाल है उतना ही है फ्रेंट ने की डीप नेस भी ले रही है तो 5 इंच की मैं फ्रंट नेकिडीपनेस भी ले रहे हूं अब हम इन दोनों साहिश को हमें हलका सा घूमाओ देटेवर जॉइन कर दिना है अब यहां शोल्लर से नेचे को मैं बस्टों ऐroe टक्स प्वाइज के लिए अगर आप large size के लिए यानिके बड़े size के लिए तो आप 10 inch या फिर 60 inch तक निशान लगा सकते हैं तो मैं यहाँ पर 69 inch पर निशान लगा रही हूँ अब यह जो folded वाली side है यहाँ से यह point कितने दूरी पर होना चाहिए इसका formula है जितना भी आपका burst size है आप उसको 10 से divide करें और फिर उसमें आधा inch की losing add करें जैसे मेरे measurement में burst है 32 inch का उसको मैंने 10 से divide किया तो आया 3.2 inch और उसमें आधा inch की losing add करें तो आया 3.75 inch तो मैंने यहाँ पर 3.75 inch पर निशान लगाया अब जितना हमने निशान यहाँ पर लगाया उससे 0.25 inch कम हमें नीचे कमर भले हिस्से में लगाने तो उपर मैंने 3.75 inch पर लगाया तो नीचे पर मैं 3.5 inch पर निशान लगा रही हूँ अब एक निशान हमारे ये लगा, दूसरा हमारे ये वाला लगा और तीसरा निशान हम यहाँ आम होल में लगाएंगे लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पर फ्रंट का आम होल कर्व बना ले रही हूँ और यह जो आमूल करव है इसका बल्कुल डीप वाला पॉयंट जोता है यहां पर हम लेंगे तो तीसरा पॉयंट हम ये वाला लेंगे अब इन तीनों पॉयंट को हमें हलका सा घुमाओ देते वे जॉइन कर देना है अब यह जो कमर वाला पॉयंट है इससे बहर को 1.5 पे 1.5 पाइब। इख निशान लगाना है अब इन दोनों पॉइंट्स को जॉइन करते वहें निसमें शेंटर में पॉइंट बॉर्स्ट पॉइंट है इस लेना है अब हमें इसकी कटिंग करनी है लेकिन ध्यान दीजेगा जब आप फ्रंड का आम होल कर्फ करें तो इसको बहुत ज्यादा डीप मत कट कीजिएगा क्योंकि जब हम प्रिंसेस का जॉइन करेंगे तो यह आम होल अपने अब उपर नीचे हो जाएगा तो आपका आम हो को चार फोल में मैंने रखा हुआ है और यह स्लीव की विट है और यह स्लीव की लेंद है तो जितनी भी आपके स्लीव की रेडी लेंद है आप उसमें से एक इंच एक्स्रा ले लिजे मार्जन तो जैसे मुझे छे इंच की स्लीव की लेंच चाहिए तो मैंने आप एक का आम होल लिया था तो मैं यहां पर एक इंच एक्स्रा यानि कि साढ़े साथ इंच पर निशान लगा रहे हूं अब इस पॉइंट से नीचे को हमें तीन इंच पर एक निशान लगाना है और इस पॉइंट को ऊपर फोल्ड वाली साइड में स्ट्रेट लाइन से जॉइन कर अब यहां पर आपग काृम होल कर्व बना ले और थोड़ा सा घुमाओ देटे वे हमें यह पर फ्रंट का मोड कर वे बना लेतार अब यहां फोल्ड वाली साइट से अंदर को हमें राउंड आम के लिया निशान लगाना है तो मेरे मेरे मेजर्मेन पोरी हो कि अब हमें कट किया अब इसको ओपन करने के बाद यहां पर जो फ्रंट का आम होल कर वे इसको अब हम कट कर लेंगे तो स्लीव की कटिंग पूरी हो चुकी है अब स्लीव को बैक वाले पार्ट को और यह फ्रंट वाले पार्ट को हमें में में कपड़े में भी कट कर लेना है तो मैंने य लक्ता होवा है और केका हुलार आधा इंच की दूरी पर पूर सिलाही कर लाधा हैं मैं शेलाही करोता हुब इसमें यहां को सिलाही लगाना है तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इसमें सिलाई लगा दी है अब मेन कपड़े को हमें कट कर लेना है आदा हम चोड़ते वे और कट करने के बाद इसमें चोटे-चोटे से में कट्स लगा लेने हैं और अब हमें क्या करना है इसको सीधी तरफ को पलट लेना है सेम इसी तरह से दूसरा वाला पार्ट में में पलट लेना है और इसमें प्रेस करके आप टॉप स्टेच लगा ले तो देखिए मैंने यहाँ पे नेक लाइन में प्रेस करके टॉप स्टेच लगा ली है अब इसके जो back side में हमने dart बाने आई थी इस dart में हमें सिलाई लगानी है तो इसको कैसा सिलना है वो मैं आपको बता देती हूँ तो दीखिए ये dart है और इसके center वाली line से हमें कपड़े को इस तरह से पलटना है और यहाँ पर जो टेरी वाली line आपको दिख रही है इस line पे हमें सिलाई लगा लेनी है अब same इसी तरह से हमें दूसरी तरफ की dart में भी सिलाई लगा लेनी है अब मैं इसका जो ये प्लैकेट वाला हिसा है प्लैकेट बनाऊंगे तो प्लाकेट के लिए मैंने दो कपड़े के पीस लिये हुए है लंबाई इसकी ब्लाउस के जितनी है और इसकी जो चौड़ाई है एक तरफ मैंने तीन इंच ओड़ा लिया है और दूसरी तरफ मैंने धाई इंच ओड़ा लिया है अब ब्लाउस पहनते टाइम जो पार्ट आपका लेफ्ट हैंड साइट पर आएगा उस लेफ्ट हैंड साइट वाले पार्ट में हमें तीन इंच वाली पट्टी लगानी है और पहनते टाइम जो पार्ट आपका राइट हैंड साइट पर आएगा उसमें आप दो इंच वाली तो यह देखिए पहले मैंने तीन इंच चौड़ी पट्टी वाला हिस्सा लिया है अब इसको पहले हम उल्टी तरफ को यानि कपड़े की रॉंग साइट को पलट देंगे उसके बाद यह उपर वाला हिस्सा है यहां पर एक्स्ट्रा कपड़ा थोड़ा सा दिखेगा आपको और सीधी तरफ को आप देखिएंगे कि कपड़ा जो हमारा वो एक इंच करी भी हाँ पर बढ़ जाएगा तो इसी तरह से हमको बनाना है अब इसमें हाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे अब यह दो इंच ओड़ी पट्टी वाला हिस्सा में ले रही हूं और इसको भी हमें कपड़े की उल्टी तरफ को रॉंग साइट को पहले पलट देना है उसके बाद उपर से जो आधा इंच का कपड़ा है पहले हम इसको फोल्ड करेंगे यह जो नेक लाइन की तरफ है व बस हमें इसमें इस तरह से सिलाई लगा लेनी है तो यहां पर प्लैकेट बनके तयार हो गया है यह एक के उपर एक इस तरह से यहां पर आ जाएगा बैक वाला पार्ट बन गया है अब फ्रंट वाला पार्ट बनाना है तो उसके लिए मैंने देखिए फ्रंट के सभी पार् तो इसके लिह देखिए दोनों पार्ट एसको सीधी ऐसे चाहई तरफ वहारहमें छालारी ते दिनींडी हैं 27 तर पर में एसे एसा वारीताते है तो ये दोनों पार्ट्स मैंने यापे जौइन कर लिए हैं, आम होल में अगर आपके उसमें कप्ड़ा थोड़ा ऊचानीचा हो रहा 해 तो आप उसको ट्रिम करके बराबर कर लीजे, अब इसके उपर हमें अपने बैग के दोनों पार्ट्स को रखना है, ध्यान रहें दोनों क कि सीधी तरफ ये दूसरी और कहाम होनी चाहिए अब हमीं इसके शौल्डर में सलाई लगा लेनी है देखिए मैं इसके शौल्डर में इसलाई लगा ली है अब इसके नेकलाइन बनानी है तो उसके लिए मैं कपड़े को इस तरह सर फैला के रख रहे हूं अब इंच के लिए बुकरम का पीस लिया है इसकी लंबाई 17 इंच है और इसकी जो वेट था वो 5-5 इंच की है इसको हमें बिल्कुल से फोल्ड कर लेना है और इसको आप एक बाद पिंस से सिक्यॉर कर लें थाकि मार्किंग के टाइम पे यह लेना अब यहां से फोल्ड वाली साइड है उपर को हमें 1.5 इंच पर निशान लगाना है अब यह जो फोल्ड वाली साइड है यहां से अंदर की तरफ को हमें 3 इंच पर एक निशान लगाना है और अब इस पॉइंट को यहां उपर वाले पॉइंट पर हलका सा गुमाओ देते हैं हमें जॉइन कर देना है और उसके कॉलर की जो विट्थ है वो मैं यहां पर 1.25 इंच की ले रही हूं तो हर 1.25 इंच पर मैंने निशान लगाया और इन सभी पॉइंट को मिला लेना है अब यह जो नीचे वाली लाइन है इसको हमें इंच टेप की मदद से एकवा मेजर कर लेना है और 7.75 इंच पर मैं लेजिए एक निशान लगा लीजिए क्योंकि यह बैक वाली नेक लाइन है और जो ओपन वाली साइड है यहां पर आप एफ लिख लीजे दोनों तरफ पे यह फ्रंट वाला हिस्सा बनेगा और अब से मार्किंग के उपर हमें इसकी कटिंग कर लेनी है अब यह जो करें बिला करते हैं तो देखिए मैंने डबल फोल्ड में कपड़ा लिया हुआ है और इसकी ऊपर हमें अपने यह बुकरम वाली नेक लाइन को से रखना है और इसके उपर आप प्रेस कर दें जिससे ही ची पग जाएगा तो देखिए मैंने इसमें प्रेस कर लिए है अब ह बॉटम वया हिस्सा है यहां पर आधा हिंज का मार्जन छोड़ते वह हमें इसको कट कर लेणा है और इसाले से बुखरम से सिलाई लगानी है तो यहां कटने । train करना है हमें लेकिन एक पार्ट से आधा हिंज का मार्जन को उपर की कर से जाएंगे एक हिस्से को और इसमें अब हम इस तरह से सिलाई लगाते जाएंगे ध्यान रहें बुकरम के उपर सिलाई नहीं चलानी है बिल्कुल बुकरम से टच करते वे हमें इसमें सिलाई लगानी है तो ये दीखें मैंने सिलाई लगा दिये इसमें एक्स्ट्रा कपड़े को आप कट कर लें आधा हिंच का मार्जिन छोड़ते वे और उपर की तरफ पे चोटे-चोटे से कट्स लगा लेने हैं और कॉर्नर्स को भी कट कर लेना है इसके बाद हम इस कपड़े को सीधी तरफ को पलट देंगे अब इसमें हमें प्रेस कर लेनी है जिससे में चीज़े फिनिशिंग आ जाएगी तो देखिए मैंने इसमें प्रेस कर ली है अब इसको हमें ब्लाउस मा टैच करना है तो यह देखिए यह नेक लाइन है ब्लाउस की और अब मैं इसमें यह कॉलर को अटैच करूंगी तो इसमें पूरे कॉलर में हमें आधा आधा इंच की दूरी पे सिलाई लगा लेनी है तो दीखे यहां पर मैंने इसमें सिलाई लगा ली है अब हमें कॉलर को सीधी तरफ को पलटना है और जो आधा इंच का कपड़ा है इसको हमें अंदर को फोल्ड करते जाना है और इसमें हम यहापे sily लगाते जाएंगे तो देखिए यहाँ पर मैंने इसका collar attach कर दिया है और इसकी जो back वाली side है यहाँ पर एक हम loop attach कर लेंगे और इसमें button लगा लेंगे जिससे neck band होजाएगा और इसके बार अब मैं इसकी sleeves बनाती हूँ तो यह मैंने स्लीव लिए गई है और सीधी तरफ पे मैंने अस्तर के कपड़े को रखा हुआ है और इसके जो बॉटम वाली साइड यहां पर आधा इंच की दूरी पर हमें सिलाई लगा लेनी है तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा लिए है अब हमें अस्तर को पीछे की ब्लाउस के फ्रंट आमोल के साथ जोईन होना चाहिए और ध्यान रहे दोनों की सीधी तरफ दूसरे क्यों मुझ करते वे होनी चाहिए और अब हम इसको इस तरह से यहां पर स्लीव को सिलाई लगा के जोईन कर लेंगे तो यहां पर देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा ल करनी है तो इसके लिए मैंने डेरें चॉड़ी डबल फोल्ड में पट्टी ली हुई है और इसको मैं ब्लाउस के बॉटम वाले पार्ट में इस तरह से मिला कर रखूंगी और इसको आधा इंच की दूरी पर सिलाई लगा के इसको डबल फोल्ड कर दूंगी तो यहां पर कि दूल देख सकते हैं मैंने इसका बॉटम डबल फॉल्ड कर दिया है और यहां लुवे लगा लिये हैं और यह जो ऊपर भी लिना यहां पर कॉलर में यहां पर हमें लूप बनाना है और बटन लगाना है तो यहां पर मैं रेडी में डोरी ले रही हूं और इसके कॉलर में दो डोरियां इस तरह से लूप बनाते में लगा लूँगी और दूसरी तरफ पर दो इस तरह से बटन लगा लेने हैं और यह